जिंदगी सुख और दुख का नाम है। दोनों के बैलेंस से ही लाइफ को हम अच्छी तरह से समझ सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। क्या आप तैयार हैं अपने लाइफ को पूरी तरह से ऊपर से नीचे तक बदलने के लिए? तो चलिए शुरू करते हैं pmc hindi द्वारा प्रस्तुत जिंदगी सूत्र मेरे यानी परी के साथ। नमस्ते, मैं परी पत्री आप सभी के साथ बहुत सारे अच्छी बातें शेयर करने आई हूँ। हमारे पास टाइम नहीं है, ये नहीं है, ये सारी जो एक्सक्यूजेस है उससे आगे बढ़ के, क्योंकि हम अगर चाहें तो कुछ भी कर सकते हैं। हम अपनी लाइफ को आसान बना सकते हैं, कोई भी हम स्ट्रगल करने की ज़रूरत ही नहीं है। बहुत ही आसान तरीके से सब हम हैंडल कर सकते हैं, सब हम अपने लाइफ में मैनिफेस्ट कर सकते हैं। ये जो सूत्र है, wherever you focus you your energy goes there, मतलब आप जहाँ भी आपका ध्यान रखेंगे, जहाँ भी आप फोकस करेंगे, आपकी एनर्जी उधर जा रहा है। तो अगर हम प्रॉब्लम में फोकस करेंगे तो प्रॉब्लम्स और हो जाएंगे, अगर सॉल्यूशन पे फोकस करेंगे तो आपको सॉल्यूशंस ही दिखेंगे। जो भी है आपके लाइफ में, रिलेशनशिप्स हो, आपका फाइनेंसेस हो, या आपका बोल सकते हैं आपके हेल्थ हो, ये जो भी है आपके लाइफ में, आप जो एक्सपीरियंस कर रहे हैं अभी, आप जो देख रहे हैं वही रिफ्लेक्ट कर रहा है, वही आपके लाइफ में एक मिरर की तरह रिफ्लेक्ट हो रहा है। अगर आपको कुछ भी पसंद नहीं आ रहा है आपके लाइफ में, मतलब इसका मतलब ये है कि आपको वो जॉब क्विट करना है या डिवोर्स करना है या शहर छोड़ना है, वो नहीं, आप, आप अपने खुद को बदलना है, खुद की सोच को बदलना है, आपकी ऊर्जा को ऊपर लेके आना है। जब आप अपने आप पे काम करेंगे तो वो अपने लाइफ में ऑटोमेटिकली रिफ्लेक्ट हो जाता है। तो यही एक मैसेज है और यही एक सोच के साथ हम ये शो शुरू करने वाले हैं। आज हम शुरुआत करेंगे मेरे इंट्रोडक्शन के साथ, ताकि हम एक दूसरे को अच्छी तरह से समझ पाए।
मैं एक बहुत ही साधारण मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती हूँ, जो कि साउथ इंडिया में हैदराबाद नाम के एक शहर में बॉर्न हुई हूँ और मेरी परवरिश एक ध्यानी परिवार में हुई है। तो आप ऐसा समझ लीजिए कि मैं अपने माँ के वूम से ही ध्यान सीख के आई हूँ। तो मेरी जो लाइफ है साधारण है और असाधारण है। मैं आपको समझाऊंगी मैं इसका मतलब क्या है। मेरे लाइफ में एक, मैं एक सोच के साथ बचपन से ही मुझ में समा गया था। बचपन से ही मेरे माँ बाप ने सिखाया कि हम अपने लाइफ को खुद क्रिएट करते हैं। जो भी है, वो सुख हो, दुख हो, कोई भी हो, हम अपने लाइफ को खुद क्रिएट करते हैं। मेरी जो परवरिश है सिर्फ ध्यान से ही हुई, कोई पूजा नहीं था, कोई रिचुअल नहीं था, मैं वो वैसा माहौल ही नहीं बना कभी। तो मैं स्कूल जाती थी और सारे फ्रेंड्स थे, मौज मत मस्ती सब होता था, पर उसके साथ भी ध्यान भी होता था। तो बचपन से ही दो साल चार साल से ही मैं रोज़ पाँच दस मिनट ध्यान करती आई हूँ। मेरे फादर एक नॉर्मल ज़िंदगी जीते थे, एक मार्केटिंग ऑफिसर, एक एग्रीकल्चरल ऑफिसर बनके उनकी एक बहुत ही अच्छी कॉरपोरेट जॉब थी। पर उनको एक एक क्या बोलते हैं, एक एनलाइटमेंट एनलाइटनमेंट या अवेकनिंग हुई थी नाइनटीन सेवेंटीज़ में ही, और उन उनका एक मकसद बन गया कि हर एक हर एक प्राणी को ध्यान सिखाना है, शाकाहारी जगत बनाना है, एक पिरामिड जगत बनाना है। तो उसी मकसद से वो meditation यानी ध्यान सिखाते हुए हर एक हर एक घर जाते हुए, वो पैदल जाना या बस में जाना, ट्रेन में जाना या फ्लाइट में, किसी तरह भी हर एक विलेज, टाउन, सिटी जाके वो ध्यान फ्रीली सिखाते आए। और 1992 में ये जो उनका ये जो पैशन है या पर्पस है वो एक मूवमेंट बन गया, जो कि पिरामिड स्पिरिचुअल सोसाइटीज़ मूवमेंट की स्थापना हुई है। तब से लेकर आज तक एक ध्यानी से आज करोड़ों ध्यानी ध्यान करते हैं और ध्यान सिखाते हैं। तो वो है ब्रह्मश्री पत्री जी। मेरे मॉम और मेरे बहन भी ध्यानी है और मैं ये कह सकती हूँ कि मेरे मॉम के से मैंने मैजिक सीखा है और मेरे फादर से मैंने स्पिरिचुअल साइंस सीखा है, और इन्हीं दोनों का बंधन ही, सूत्र ही आज ज़िंदगी सूत्र मैं आपके सामने लेकर आई हूँ। मेरे मॉम के बारे में बताना, उनका नाम है स्वर्णमाला पत्री। आज मैं जो भी काम करती हूँ उनसे ही इंस्पायर होके, उनसे ही सीख के आज मैं करती हूँ।
उनके बारे में बताना, बचपन से ही मैंने उनको बहुत अच्छी तरह से ऑब्जर्व किया। ये पूरी जो मूवमेंट है उन उसका जो बैकबोन बोलते हो या उनका उसका जो एक शक्ति है वो है मेरी मॉम। और मेरे सिस्टर के बारे में बताने के लिए उनका नाम है परिणीता पत्री। मेरी जो ग्राउंडिंग है वो उनसे ही है, वो मदर अर्थ से बहुत ही जुड़ी है और आज उसी काम में सेव वाटर गो ग्रीन एक फाउंडेशन की स्थापना किया है। उस उसमें एनवायरमेंटल इश्यूज़ या एनवायरनमेंट को सपोर्ट करते हुए बहुत सारे एक्टिविटीज़, बहुत सारे प्रोग्राम्स की निर्माण करती है। तो बचपन के बारे में बात करूँ तो जैसे मैंने बताया, बचपन से ही मेरे ये एक सोच कि हमारी लाइफ को हम खुद ही क्रिएट करते हैं। मैं अपने लाइफ में मैनिफेस्टेशन वो बहुत ही नेचुरली होता था। मुझे ऐसा रेसिपी या ऐसा करना है, ये लॉ ऑफ अट्रैक्शन है, ऐसा कुछ आ, इतना मैंने सोचा भी नहीं, क्योंकि वो नॉर्मल मेरा lifestyle ही वैसा था। मैं जो भी चाहूँ वो हो जाता था। मुझे स्कूल नहीं जाना तो टीचर आती नहीं थी या कुछ होता था और स्कूल बंद हो जाता था। और मेरे फादर के साथ मैंने नेचर के साथ रहना ने और बुक्स पढ़ना, ये सारी चीज़ें मैंने सीखा। जैसे कि ट्रैकिंग जाना, हाइकिंग करना बहुत करते थे हम, तो माउंटेन्स में जाके meditation करना, तो उससे मेरी एक जो क्रिएटिविटी है, जो एक नेचर के साथ रिलेशनशिप है, उसकी शुरुआत हुई है। और बुक रीडिंग, ये मैं बताना चाहती हूँ कि आ, बचपन से ही मेरे फादर मुझे बुक्स देते थे पढ़ने के लिए और मैं उनको बोलती थी कि मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि वो काफ़ी एडवांस स्पिरिचुअल बुक्स होते थे और मैं नौ साल की थी या आठ साल की थी और आ, मैं पढ़ती थी और कुछ समझ में नहीं आता था। तो उन्होंने ने एक चीज़ कहा कि फ़िलहाल समझने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ पढ़ो, पहले पेज से आखिरी पेज तक सिर्फ पढ़ो। तो मैंने वही किया। तो इससे क्या हुआ, एक हैबिट बनी है कि पढ़ने का एक हैबिट बनी है। तो जब ये आपको हैबिट बनती है उसके बाद ही आपको वो एंजॉय करना आप शुरू करते हैं। तो सभी जो बच्चे हैं उनको ये एक टिप है कि आप अगर आपको एक रीडिंग हैबिट बनाना हो तो पहले आप शुरू कीजिए, दिन में एक घंटा या हाफ एन आवर रखिए और पढ़ना शुरू करिए। और बहुत सारे बुक्स हैं जो हमारे PSSM मूवमेंट में आपको रिकमेंड किया हुआ है, कोई भी बुक लीजिए और आप बस शुरू कीजिए। तो वैसे ही मेरी एक बुक रीडिंग की जर्नी शुरू हुई।
और उसके साथ ही एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ थी मेरे फादर के लिए कि एक्सपीरियंस शेयर करना है। तो सबका सुनना, सबका स्टोरी सुनना और उसके साथ ही ट्रैवल भी। तो उनके साथ मैं हर जगह ट्रैवल करती थी, सबका एक्सपीरियंसेस सुनना और और मेरे एक्सपीरियंसेस शेयर करना meditation के द्वारा या को, कोई भी जो मैं सीखती थी वही मैं बताती थी। तो इसके साथ मेरा जो अंदर का कॉन्फिडेंस या एडजस्टमेंट या कोई भी चीज़ को आ, के साथ फ्लो होना मैं सीख आ, सीखते आई हूँ। जैसे कि प्रेजेंट मोमेंट में रहना, ये एक नेचुरली मेरे अंदर आ, इसकी जो आ, सोच है या इसका जो लिविंग lifestyle है वो बहुत ही नेचुरली आ गया। मैंने ये कोशिश नहीं की क्योंकि मेरे माँ बाप दोनों ही ध्यानी थे, वो दोनों ही एक स्पिरिचुअल साइंटिस्ट है। मुझे कभी ये कहा गया नहीं कि तुम यही करो या यही करना है। ऐसा सोच के साथ मैं मेरी परवरिश हुई कि मैं कोई भी चीज़ एक्सपेरिमेंट करूं कि समझूं ये क्यों करना है, क्वेश्चंस uh, पूछना है। uh, ये भी बहुत एंकरेज किया गया है कि क्वेश्चंस पूछो, आपको हर चीज़ जानो पहले, सिर्फ मानो नहीं, सिर्फ आप जान के उसका प्रैक्टिस करो। तो इसी तरह मैं एक ध्यानी परिवार में बड़ी हुई हूँ, जो मेरे एवरीडे टॉपिक्स थे पास्ट लाइफ्स के बारे में बात करना, चक्रास या कुंडलिनी या यूएफओस या कोई भी आप टॉपिक लो तो इस इसी बातें करते हुए मैं बड़ी हुई हूँ। ये मेरे रोज़ रोज़ के डिनर टेबल कॉन्वर्सेशंस है मेरे घर में। तो उसके बाद मैं हायर स्टडीज़ करने यूएस गई हूँ और वहीं पे मैंने मास्टर्स किया और आ, मेरी एक कॉर्पोरेट जॉब में मैं आ, काम करना शुरू किया और उसी के साथ आ, मैं अपने हस्बैंड को मिली, लव मैरिज हुई उन, उनके साथ। और उसके बाद मेरी रियल स्टोरी शुरू होती है कि कैसे मैं अपने आप को फिर से पहचाना। मतलब जब मैं यूएस चली गई तो मैं अपने, मुझे एक था कि मैं एक साधारण जीवन जीऊँ, मतलब एक अब तक मैं एक ध्यानी परिवार में थी, सिर्फ यही बातें होते थे। तो मुझे लगा कि मैं एक बाहर दुनिया भी देखूं, एक नॉर्मल ज़िंदगी भी जीऊं। और उसी के साथ मैं जब यूएस गई तो सारे मैं सब जो मैंने सीखा था कि एनर्जी के बारे में या हम अपनी लाइफ को खुद बनाते हैं या ध्यान के बारे में, ये सारी जो बातें हैं लोगों को समझ में नहीं आता था जब मैं बात करती हूँ। और वो टाइम पे मेरा एक है कि मैं, मुझे एक बिलोंगिंग, एक, एक मुझे एक्सेप्टेंस चाहिए था वो सोसाइटी में। तो उसके साथ ही मैं उनका जो सोच है वो अपनाने लग गई धीरे धीरे धीरे। वो अपनाते अपनाते कब मैं पूरी तरह से बदल गई वो पता ही नहीं चला।
मतलब मैं एक एक फियर के साथ जीना, लोगों को प्लीज़ करने के लिए वही बातें बना बताना, तो और ऐसा सोच कि लाइफ में स्ट्रगल करना है तभी सब मिलेगा, तो ये सोच धीरे धीरे बदलने लगा है। और उसी के साथ मैंने ये भी देखा कि मेरे जो फिजिकल प्रॉब्लम्स जैसे कि माइग्रेन्स आना शुरू हो गया, शोल्डर पेन्स, तो मैं टैबलेट लेना शुरू कर दी। तो ये सारे जो चीज़ें हैं वो धीरे धीरे आते आते गए मेरे लाइफ में। और वैसे ही मैं मेरे सोशल लाइफ सब है बोलने के लिए, मतलब घर है, एक अच्छा जॉब है, शादी हुआ है, सब है, पर एक खालीपन लगता था, एक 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 हार्ट में, एक मन में खालीपन। और वो कोई भी बातें हो या वो मूवीज़ के बारे में बात करें या खाने के बारे में या कुछ भी बातें करूं, वो मैं एक एक कंटेनमेंट नहीं होता था। तो मैं ये सोचती थी मेरे पास सब है जो मुझे चाहिए, पर क्यों मैं ऐसे फील कर रही हूँ। और उसी के साथ मेरा एक खोज शुरू हुआ कि मैं कैसे इसको बदलूं, कैसे मैं इसको आ, मैं मैं एक हैप्पीनेस या एक एक सक्सेसफुल लाइफ कैसे जीऊँ। और उसी के साथ मैं अपना रूट्स के साथ कनेक्ट करते हुए कि वापस ये ध्यान के बारे में जानना, रिसर्च करना, एनर्जी के बारे में रिसर्च करना, ये सारी चीज़ें मेरे लाइफ में शुरू हुई। धीरे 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 जैसे ये शुरू हुआ, धीरे धीरे मेरा माइग्रेन मैंने क्यूर किया, मेरा थायराइड मैंने क्यूर किया। मैंने अपने मैं अपने प्रेगनेंसी के बारे में भी आपको शेयर करूंगी कि कैसे पहले मुझे बोला गया कि मैं माँ नहीं बन सकती हूँ, पर मैंने ये माना नहीं, क्योंकि मैं कहीं ना कहीं मेरा ये कोर था कि मैं कुछ भी, मैं अपना लाइफ खुद क्रिएट कर सकती हूँ, कोई डॉक्टर आके मुझे बोल नहीं सकता कि मैं माँ नहीं बन सकती हूँ। तो तभी मैंने ठान लिया कि मैं मैं तो माँ बनूंगी। और उसी एक जर्नी की, एक एक नई जर्नी की शुरुआत हुई मेरी लाइफ में कि मैं कैसे एक एक meditation ध्यान के साथ, एक mindset, एक मिरेकुलस mindset के साथ और एक स्पिरिचुअल टूल्स को लेके आके कैसे मैं उसको मैनिफेस्ट कर सकती हूँ, जो मैंने बचपन में बिना जाने, बिना उसका एक स्टेप्स जाने हुए जो मैं करती थी, सब जो भी चाहिए, मुझे अगर ट्रैवल करना है तो ट्रैवल हो जाता था, मुझे अगर स्कूल नहीं जाना तो जैसे मैंने बताया स्कूल बंद हो जाता था, और बिना पढ़े भी मैं सेवेंटी परसेंट तो लेके आती थी। तो वैसे ही वो जो, जो सारे स्टेप्स हैं, मैं अभी कॉन्शियसली उसको मैंने जाना है, उसको मैंने प्रैक्टिस किया है और एक सक्सेस, वो बच्चे हो, वो शादी हो, वो एक जॉब का इंटरव्यू हो, हेल्थ हो, फाइनेंसेस हो, जो भी हो, रिलेशनशिप हो, जो भी हो, हर एक चीज़ में सक्सेस पाने का वो जो रेसिपी मैंने आ, उसको फिर से मैंने जाना है और मैं वही चीज़ें आज मैं आ, अपने जो बिजनेस या जो काम में वो सिखाती हूँ।
हमारे लाइफ में जो भी होता है एक रॉक बॉटम, मतलब हम इतन एक ट्रेजेडी या कुछ भी हो, वो बहुत ही ज़रूरी होता है एक ट्रांसफॉर्मेशन लाने के लिए, एक कैटलिस्ट बनने के लिए। अगर वो रॉक बॉटम नहीं होता तो शायद मैं कभी फिर वापस ये ध्यान में आती ही नहीं, क्योंकि मैं खुश होती जो था, जो मेरे लाइफ में मैं कंटेंट होती। पर मैं बहुत ही थैंकफुल हूँ कि मैं मेरे मुझे वो प्रॉब्लम हुआ कि मैं कि मुझे ने मुझे डॉक्टर ने बोला कि मैं माँ नहीं बन सकती हूँ, या मुझे वो एक खालीपन लगा, या मैं एक बहुत एक एक बहुत डिप्रेस्ड you know एक एनवायरनमेंट में थी। ये सारी चीज़ें के लिए मैं थैंकफुल हूँ, क्योंकि इसके वजह से ही मेरी एक अंदर एक एक इच्छा जागी, एक एक पर्पस या पैशन जागा कि मैं इसको, मेरी लाइफ को मैं बदलूं। कोई भी हो, कुछ भी हो हमारे लाइफ में, पहले एक डिसीजन के साथ ही बदलता है। पहले हमको ही डिसाइड करना है कि हमको हमारी लाइफ को चेंज करना है, क्योंकि बाहर कोई नहीं है, कोई भगवान नहीं है, कोई नहीं है कि आपको आके अपने लाइफ में सेव करेगा या करेगी। आप अपने लाइफ को खुद चेंज करना पड़ेगा। आप पहले उसके लिए एक डिसीजन लेना पड़ेगा। जैसे मैंने अपने लाइफ में लिया कि मैं अपने लाइफ को चेंज करूंगी, मैं अप, मैं अपना पावर जो था, जो है, खुद लूं, कि कोई आ, किसी के पास ना छोड़ूं या कोई किसी अप्रूवल के साथ कि आ, या कोई वैलिडेशन के आ, के लिए कोई कुछ भी हो, उसके उ, मेरे पावर उससे सारी जो बाहर की चीज़ें हैं उससे मैं अपना पावर लूँ और मैं अपना लाइफ खुद क्रिएट करूं। क्योंकि मैं जानती थी, ये बचपन से ही मैं सुनते आई हूँ कि मेरे लाइफ खुद क्रिएट करना है, पर मैं भूल गई हूँ कि मैं कैसे कर सकती हूँ, कैसे मैं अपने लाइफ को बदल सकती हूँ। क्या वो सारी चीज़ें मैंने जो सीखे वो सिर्फ किताबों के लिए या सिर्फ बोलने के लिए? तो मैं अपने आप को ये सारी चीज़ों का क्वेश्चन करते हुए मेरी जो जर्नी है पहले रिसर्च में, मतलब ध्यान में क्या होता है, आनापानासति ही क्यों, कोई और ध्यान क्यों नहीं, क्योंकि आज बहुत तरीके ध्यान आपको मिलेगा, क्यों आनापानासति ही करना है मैनिफेस्टेशन के लिए, अपने लाइफ में को बदलने के लिए, वो मैं जानने लगी हूँ, वो मैं आ, सीखने लगी। और उसके साथ ही पिरामिड एनर्जी क्या होता है, क्यों एक रेक्टेंगल नहीं, डोम नहीं, या कोई कोई आइकोसाहेड्रन नहीं, ये सारी जो शेप्स है, क्यों पिरामिड ही हम बना रहे हैं। तो ये सारी चीज़ों के बारे में मैं बहुत सारा रिसर्च, मतलब बुक्स पढ़ना हो या आ, कोई स्पेशलिस्ट एक्सपर्ट का वर्कशॉप्स अटेंड करना हो या खुद प्रैक्टिकली वो एक्सपेरिमेंट करना मैंने शुरू कर दिया। तो उसके साथ मैंने जाना कि पिरामिड एनर्जी क्यों इतना पावरफुल है, कैसे हम हम उसको अपने जो एवरीडे लाइफ में लेके आ सकते हैं। मेरे पास कोई प्लान भी नहीं था, कोई सिर्फ प्लान ए यही करना है, कोई प्लान बी नहीं। मतलब अगर ये नहीं हुआ तो चलो ये कर लेंगे, वैसा को वैसे ही सोच रखा ही नहीं। अगर ये करना है तो क्या मुझे करना, मुझे पूरी अपनी पूरी जो फोकस है, एफर्ट है, पूरा देना है। तो वो मैं उसके लिए ना मैं कभी अपने आप को लिमिट नहीं किया। तो उसके लिए मैंने एक एक वर्ड में आपको इंट्रोड्यूस करूंगी आज, उसका वो है वाइब्रेशनल लेयरिंग। मतलब जो कि अलग-अलग वाइब्रेशंस जो एक फ्रीक्वेंसी में होते हैं सबको अगर साथ में लेके आते हैं तो उसका जो पावर है, उसका जो ऊर्जा है, बहुत बहुत पावरफुल होता है। तो अगर हम एक इंटेंशन के साथ अगर हम डायरेक्ट करेंगे तो वो डेफिनेटली मैनिफेस्ट होगा। पर ये सब करने में पहला फाउंडेशन है ध्यान। अगर आप ध्यान नहीं करेंगे, अगर क्योंकि अगर क्रिस्टल एनर्जी अगर यहाँ है, आप ध्यान नहीं करते हैं तो आप इधर रहते हैं, तो आपका इंटेंशन भी काम नहीं करेगा। आप अपने आप को भी ऊपर लेके आना पड़ेगा वो ध्यान के साथ, वो है आनापानसति के साथ, तभी आपका इंटेंशन जो है वो अप्लाई करेगा और आप मैनिफेस्टेशन की ओर बढ़ने लगेंगे। मतलब आपको जो चाहिए वो आप क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं आपको ये बताऊंगी पहले आज के शो में कि आनापानसति ही क्यों। आनापानसति जो है एक बुद्धिस्ट लैंग्वेज है, पाली लैंग्वेज में है, और ये बुद्ध जो है उन्होंने हमको दिया है इसका जो इंफॉर्मेशन या टेक्निक। आना मीन्स इनहेल, अपाना मीन्स एक्सहेल, मतलब जो अंद, अंदर बाहर आने वाला जो आपका जो एयर है उस पे आपको ध्यान रखना है। अटेंशन या फोकस नहीं, आपको ऑब्जर्व करना है। जैसे आप एक फूल को ऑब्जर्व करेंगे या एक मूवी को देखेंगे, कैसे आप वॉच करते हैं, वैसे ही आप अपने श्वास को ऑब्जर्व करना है। इसमें कोई मंत्र नहीं, कोई जाप नहीं, कोई आ, मन में कोई भगवान नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ आप और आपका आ, श्वास। तो इसमें क्या होता है, ये जो श्वास है, ये श्वास ही आपका लाइफ फोर्स है। मतलब अगर श्वास नहीं है तो आप ये धरती पे, ये बॉडी में नहीं है। तो ये श्वास के साथ ही आप एक एक सोर्स के साथ, एक सोर्स एनर्जी के साथ कनेक्ट करेंगे। आप ये माइंड को एम्प्टी करना है, मतलब आप बियॉन्ड माइंड, अपने अंदर जाना है। तो यही तरीके के साथ एक ये टेक्निक एक इतनी पावरफुल टेक्निक है।
जो आपको अपने आप से मिलाएगा, जो अपने सोर्स के साथ, वो एक इन्फिनिट एनर्जी को आप के साथ आप अपना लाइफ को लीड कर सकते हैं। यही चीज़ के साथ मैंने प्रेगनेंसी हो या सक्सेस, जैसे मैंने बताया आपको, मेरे पास कोई प्लान भी नहीं था, था, एक ही था, मुझे बस करना है। तो ये सारे जो चीज़ें मैं लेके आई, एक्टिवेट किया मेरे लाइफ में और सक्सेसफुली मैनिफेस्ट हुआ। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, ये सारी मिला के जो वाइब्रेशनल हीलिंग है, ये नया वर्ड है, आप ध्यान में रखिए। हम हम इसके बारे में और जानेंगे और सीखेंगे। जैसे आप इतने देर तक रुके थे ये सारे सारा विजडम या जो इन्फॉर्मेशन पाने के लिए, वैसे ही भी मैं अब तक रुकी हूँ कि ये सब आपके साथ शेयर करने के लिए। मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ कि ये मुझे मौका मिला है। pmc hindi को बहुत बहुत धन्यवाद कि ये मुझे एक मौका दिया आपके साथ मिलने के लिए, आपके साथ ये सारी बातें शेयर करने के लिए, जो कि मैंने अपने लाइफ में सीखा है और और ख़ुद मैंने अपने लाइफ में प्रैक्टिस किया है। ये सब सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगी और उसके साथ ही बहुत हम मस्ती भी करेंगे, बहुत फन भी करेंगे। अब हम एक नए एपिसोड में एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे और मैं और भी डिटेल्स आपके साथ शेयर करूँगी। तब तक मैं परी पत्री आपसे विदा लेती हूँ। Thank you.